Hi everyone, welcome to the class. So आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट बिल डिस्कस करने वाले हैं। आपने ये खबर सुनी ही होगी कि महिलाओं की शादी करने की उम्र 18 साल से 21 साल कर दी गई है। तो रुकिए ज़रा, अभी ये एनफोर्स नहीं हुआ है, ये बिल अभी पेंडिंग है, ये भी प्रपोज किया गया है कि हाँ उम्र इतनी कर दी जाए, 18 है अभी शादी करने की, उसको 21 कर दिया जाए। तो ये बिल अभी पेंडिंग है, पास नहीं हुआ है। लेकिन अगर ये पास हो जाता है तो क्या-क्या चेंजेस आने वाले हैं, तो ये हम डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं the prohibition of child marriage amendment bill 2021। अब इसकी हाइलाइट्स क्या है, मेन फीचर्स क्या है, क्या-क्या ये चेंज लेके आएगा आपके 2006 के एक्ट के अंदर। चलिए तो सबसे पहले देखिए, इंट्रोड्यूस्ड इन लोकसभा 21 दिसंबर 2021, तो इंट्रोड्यूस हुआ था। वैसे अगर एक बार ये एनफोर्स हो गया तो आपसे ये डेट्स तो कोई नहीं पूछने वाला, अभी नहीं है तो मैं आपको बता रही हूँ। ओके, तो उसके बाद ये रेफर टू स्टैंडिंग कमेटी, तो स्टैंडिंग कमेटी के पास है अभी विचार करने के लिए, तो ये भी 21 दिसंबर 2021 को ही भेज दिया गया था। अब इसमें इंटरेस्टिंग क्या है, 21 एज करने की बात बोली जा रही है महिलाओं की शादी की, तो हर जगह 21, 21, 21 ही चल रहा है। ओके, हाईलाइट्स देख लीजिए। तो सबसे पहले ये बिल क्या करने वाला है, the bill amend the prohibition of child marriage act 2006। तो आपके 2006 का ये जो एक्ट है इसमें ये अमेंडमेंट लेकर आएगा। Increase the minimum age of marriage of female to 21। तो महिलाओं की अभी 2006 वाला जो एक्ट है इसमें महिलाओं की 18 साल और पुरुषों की 21 साल उम्र है शादी करने की। इसके आने के बाद महिला और पुरुष दोनों की इक्वल हो जाएगी 21 21। एक चीज़ याद रखिएगा, मेजॉरिटी की एज और शादी करने की एज दोनों में डिफरेंस है। शादी करने वाली 21 साल है, मेजॉरिटी की आपकी 18 साल ही रहेगी, ठीक है। मेजॉरिटी और legal age of marriage दोनों में डिफरेंस रखेगा, कंफ्यूज मत हो जाना। Okay, so the bill will override any other law, custom और प्रैक्टिस। तो अगर ये कानून आता है तो दूसरे जो आपके कस्टम प्रैक्टिस जो शादी से रिलेटेड जो रहते हैं, जैसे पारसी एक्ट हो गया, मुस्लिम लॉज जो हो गए, आपके हिंदू मैरिज एक्ट हो गया, जहाँ पर भी शादी की उम्र के बारे में बोला गया है तो वहाँ पर यही कानून लागू हो सकता है। सबके अपने अपने कस्टम और प्रैक्टिसेस हैं, ठीक है। अराउंड 7 लॉज हैं जो इस ये इफेक्ट करेगा उन कानूनों को। आगे देखिए 2006 एक्ट, ये वाला जो एक्ट है आपका, a person married below the minimum age may apply for annulment within 2 years of attaining majority. अगर किसी बच्चे की समय से पहले शादी कर दी जाती है तो उसके मेजर होने के, मतलब जो 18 साल उम्र है उसके बाद 2 साल का उसे समय दिया जाता है कि वो कोर्ट में जाकर उस शादी को वॉइड करवा सके। तो मेजॉरिटी की एज आपकी क्या है, 18 साल, 18 प्लस 2 is 20। ये पुराने वाला मैं आपको बता रही हूँ, 2006 वाला। तो उसके पास 20 साल तक का टाइम रहता था उस शादी को ख़त्म करवाने के लिए। लेकिन नए बिल के अंदर बोला गया है New bill increase this to five years, तो अब दो की जगह पाँच साल हो जाएंगे, तो 18 प्लस 5 इज 23 ईयर्स, तो 23 साल तक की उम्र तक उसके पास ये पावर रहती है कि अगर कोई उसकी child marriage हुई है तो उसको वो वॉइड करवा सकता है कोर्ट में जाके। ये इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं इसके। अब थोड़ी सी हिस्ट्री जान लेते हैं कि भी child marriage प्रोहिबिट कब की गई थी। इस वीडियो को एंड तक देखेगा क्योंकि लास्ट में हम सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजमेंट डिस्कस करेंगे जो अभी रिसेंटली आए हैं और जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। तो चलिए, सबसे पहले जो child marriage प्रोहिबिट की गई थी वो थी 1929 के अंदर। ये एक एक्ट आया था, the child marriage restraint act 1929, जिसने एक लीगल एज जो है सेट की, की थी कि भी इससे कम अगर की उम्र के बच्चों की अगर शादी होती है तो वो child marriage कंसीडर की जाएगी। सो, महिलाओं की 14 इयर्स थी और पुरुषों की 18 साल रखी गई थी इस एक्ट के अंदर। उसके बाद अमेंडमेंट इन 1978, तो इस वाले कानून के अंदर 1978 में अमेंडमेंट आया जिसने उम्र को और थोड़ा बढ़ा दिया। इसमें महिलाओं की 18 साल कर दी गई और पुरुषों की 21 साल कर दी गई। उसके बाद 2006 का जो हमारा कानून जिसे अभी हम फॉलो कर रहे हैं वो आया और उसने इस पुराने वाले कानून को रिप्लेस कर दिया। उसका नाम है the prohibition of child marriage act 2006। इसके अंदर ये वाली एज सेम रखी गई है कि महिलाओं की 18 साल और पुरुषों की 21 साल। अब उसके बाद अब 2021 का ये बिल आया है जो इसको अभी अमेंड कर देगा। तो ये तो हम ऑलरेडी अभी डिस्कस कर चुके हैं कि उसके क्या हाईलाइट्स हैं। तो चलिए अब हम इसके कुछ केसेस डिस्कस कर लेते हैं। अब देखिए, सुप्रीम कोर्ट के पास बहुत सारे मैटर्स आ रहे थे जो ये कह रहे थे कि यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए सभी कस्टमरी लॉज के ऊपर, कि भी एक, एक फिक्स एज होनी चाहिए कि भी ये एज है लीगल marriage की और ये अगर इससे कम उम्र की भी अगर कोई शादी होती है वो child marriage कंसीडर की जाएगी। तो अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट में ये केस अभी चल रहा है, डिसाइड नहीं हुआ है। तो छः पी I L आई थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उनको क्लब करके ये केस बनाया गया। जैसे Ashwini Kumar Upadhyay versus Union of India and others 2021, अ, 2020 के अंदर आया था ये। तो चार पी I L ये हमारे एडवोकेट अश्विनी कुमार उपाध्याय ने लगाई थी, तो उन्हीं के नाम से ये केस बनाया गया है। बाकी की और भी हैं पी I L, छः पी I L थे टोटल। तो यहाँ पर जो हमारे थ्री जजेस बेंच रहा, Chief Justice D Y Chandrachud, Honourable Justice P S Narasimha and Justice J B Pardiwala ये मैटर डिसाइड करेंगे। अभी इसमें आगे की तारीख पड़ी हुई है तो आगे चलेगा। इसमें जो पी I L का इशू ये था कि uniformity in personal laws regulating marriage, divorce, maintenance and alimony for Indian citizen. अब देखिए जैसे मुस्लिम कानून के अंदर है।
वहाँ पर शादी की उम्र पंद्रह साल है, when a girl attain the puberty then she can marry, तो उस पर वो शादी कर सकती है। लेकिन हमारे बाकी के लॉज में वहाँ पर अट्ठारह साल दी गई है। तो अगर पंद्रह साल की उम्र में वो शादी कर लेती है, फिर वो मुस्लिम लॉ के अकॉर्डिंग जो है मेंटेनेंस या जो भी है वो रेमेडी वो चाहती है, वहाँ उसे प्रॉपर रेमेडी नहीं मिलती है तो फिर वो दूसरे कानून में जाती। तो इससे क्या होता है, कोर्ट का बहुत समय बर्बाद होता है, मल्टीपल सिटी ऑफ केसेस हो जाती है। तो उसको रोकने के लिए तो यहाँ पर यूनिफॉर्मिटी की ज़रूरत है। तो यहाँ हमारे senior advocate mister Kapil Sibal ने ये बोला कि भाई ये जो काम है एज सेट करने का, ये पार्लियामेंट का काम है, कानून बनाना पार्लियामेंट का काम है, तो उसी को ही करने दिया जाए। तो आपका 2021 का ये जो अमेंडमेंट आ रहा है, जो बिल आ रहा है, वो इसी तरीके के इश्यूज़ को सॉल्व कर देगा। एक बार अगर एज सेट हो गई तो वो सारे कस्टमरी लॉज जो हैं आपके शादी के, पारसी, मुस्लिम, क्रिश्चियन, हिंदू जो भी है, उन सब पर वो एप्लीकेबल हो जाएगा। एक जो है आपकी Punjab and Haryana high court ने एक जो ऑर्डर पास किया था कि अगर कोई महिला पंद्रह साल की उम्र में शादी करती है तो वो child marriage नहीं मानी जाएगी, उस पर कोई भी ऑफेंसिव एक्ट नहीं लगाया जाएगा child marriage के बेसिस पर। क्यों? क्योंकि उसके कस्टमरी लॉस में ये अलाउड है पंद्रह साल की उम्र में शादी करना। तो ये एक पिटीशन लगाई थी आपकी National Commission for Protection of Child Right NCPCR ने। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि एक हाई कोर्ट का जो डिसीज़न है बाकी हाई कोर्ट्स पे बाइंडिंग नहीं होता है, तो बाकी कोर्ट्स को, हाई कोर्ट्स को फॉलो करने की उसे ज़रूरत नहीं है। आगे देखते हैं और केसेस, कुछ केस और देख लेते हैं, थोड़े पुराने केस है बट आप ये भी नोट डाउन कर सकते हैं। So Shafin Jahan versus Ashokan and others 2018 का एक केस है। इसमें बोला गया था कि जो आपका राइट टू मैरी है वो प्रोटेक्ट होता है राइट टू लाइफ के अंदर। आर्टिकल 21 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वो आपके इस राइट को प्रोटेक्ट करता है। और जो है ये जो आपका राइट है राइट टू मैरी आपसे छीना नहीं जा सकता है, एक्सेप्ट क्या, except which is substantively and procedurally just fair and reasonable. अगर कोई कानून है जो जस्ट फेयर एंड रीजनेबल है, क्या है आपका चाइल्ड प्रोहिबिशन एक्ट जो है ये आपका एक रीजनेबल कानून है ना, तो इससे ही आपका ये राइट लिया जा सकता है। ऐसे नहीं कि आप किसी भी उम्र में जाके शादी कर लीजिए, तो एक लीगल एज वहाँ सेट की गई है, उसके बाद ही आप शादी कर सकते हैं, उससे पहले नहीं। तो राइट टू मैरी है आपके पास, लेकिन एक सर्टन एज के बाद। ओके, आगे देखिए Shakti Vahini versus Union of India and others 2010 का एक केस था। इसमें भी यही बोला गया था अगर दो एडल्ट अपनी मर्जी से शादी करते हैं तो उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता। अगेन राइट टू मैरी आपका आर्टिकल 19 एंड 21 जो है आपके इस राइट को प्रोटेक्ट करता है। अब छोटा सा डिस्कशन और कर लेते हैं, क्योंकि ये 2021 वाला जो बिल है इसको एक बेस पे जो है क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है ये बोल के कि आपका मेजॉरिटी की एज कॉन्ट्रैक्ट करने की एज, लाइसेंस बनवाने की एज और बहुत सारी चीज़ों में जो है वो एज 18 साल रखी गई है। आपका राइट टू मैरी है तो उसमें आप पर एक बाउंडेशन क्यों लगाई जा रही है कि भाई 21 साल से पहले आप शादी नहीं कर सकते हैं? तो इसके लिए एक छोटा सा आंसर ये है, देखिए मेजॉरिटी की एज जो है वो 18 साल है और लीगल एज शादी की 21 करने वाले हैं। कॉन्ट्रैक्ट करना, मेजर होना, एडल्ट होना, ये आपकी मेंटल कैपेसिटी से रिलेट करता है, जो भी एक्टिविटी आप एक मेजर होके करना चाहते हैं। और शादी करना ये आपकी फिज़िकल कैपेसिटी से रिलेट करता है। तो इस बेस पर इस कानून को क्रिटिसाइज़ करना कि भी उसमें तो 18 साल है, इसमें 21 क्यों कर रहे हो, तो ये बेसलेस है, क्योंकि दोनों की जो नेचर है 18 साल के होने और शादी वाली चीज़ में दोनों में बहुत डिफरेंस है। And thank you for watching. चलिए, अगर आपको कोई सवाल है इस टॉपिक से रिलेटेड आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आंसर करूँगी।